नमस्कार शिक्षार्थियों एन आयोस के स्टूडियों में आपका हारदिक स्वागत है आज हम भारतिये दर्शन के कोड संक्या 347 उस तक दो अध्याय सोला के स्रश्टी प्रलाई विचार पर चर्चा करने जा रहे हैं अभी तक हमने देखा था अभी तक हमने पड़ा था कि अध्वेत वेदान्त में स्रश्टी जो है उसका क्या क्रम है अद्वेत वेदान्त में इश्वर से सरो प्रतम आकाश की उत्पत्ती होती है आकाश से वायू की वायू से अगनी अगनी से प्रत्वी जल इत्यादी की उत्पत्ती होती है ये जो भूत होते हैं ये सुक्षम भूत होते हैं इन सुक्षम भूतों से शुक्षम सरीर की उत्पत्ति होती है सुक्षम सरूर से फिर पंचीकरण प्रक्रिया के माध्यम से जो है वो स्तूल भूतों की उत्पत्ति होती है परन्तु यहां पर एक जिग्या सा उत्पन हुई कि यह पंचीकर्ण प्रक्रिया क्या है तो अब हम पंचीकर्ण प्रक्रिया का अध्यन करने जा रहे हैं पंचीकर्ण प्रक्रिया क्या है पंचीकर्ण प्रक्रिया वह प्रक्रिया है जिसके कारण सुक्ष्म भूत, महाभूत तता स्थूल भूत बनते हैं यह स्थरश्टी निर्मान की प्रक्रिया है कहने का आशय है कि पहले आत्म तत्तु से जो है या हिश्वर तत्तु से पहले सुक्ष्म भूत ही उत्पन होते हैं पर एक प्रक्रिया है जिसके माद्यम से सुक्ष्म भूत, स्थूल भूतों में परिवर्तित होते हैं तुल्वूत बूुत बनकर के फिर जए का निर्मान होता है। देखिए जो पंचीकर्ण प्रक्रिया है, यह वस्तुत है समस्त महाबूत जो हैं, उनके एक निश्ची तनपात में मिलने की प्रक्रिया है। इसमें क्या होता है कि जो आकाश है, उसमें क्यों आकाश का यह अंस विद्यमान नहीं है, उसमें जल, तेज, वायू, इत्यादी का अंस भी विद्यमान हैं। तो इनसे कितना कितना अंस्प्राप्तों आकाश को, आकाश को कितना अंस्प्राप्तों होगा, आकाश का तता अन्य महाभूतों का कितना अंस्प्राप्तों होगा, यह हमको पंचीकरण प्रक्रिया के माध्यम से समझने का अवसर प्राप्त होता है, प्रत्येक महाभूत को द के माद्यम से सुख्ष भूद जो है, वो स्थूल भूद बनते हैं, स्थूल भूद कब होता है, जैसे आकाश जो है, उसमें के और आकाश का ही अंस विद्यमान नहीं, उसमें प्रत्वीका भी अंस विद्यमान है, उसमें जलकांस भी विद्यमान है, उसमें तेजगांश भी में बज़ित कर लो आदा भाग जैसे प्रत्वी को लेते हैं तो प्रत्वी को दो बज़ित करो 1 by 2 प्रत्वी हो गया और 1 by 2 इसका अलग भाग हो गया अब यह जो 1 by 2 है जो शेश बचा हुआ है इसको 4 भागों में बज़ित कर लिया 1 by 8 वन बाई एट वन बाई एट वन बाई एट यानि एक चोथा ही भाग तो ये जो वन बाई एट वन बाई एट है उसमें आदा भाग तो प्रत्वी का है प्रत्वी में आदा भाग प्रत्वी का है और एक बटेवे आठ भाग जल का एक बटेवे आठ भाग तेज का एक वायू का पार्ट है, वन बाई एट आकास का पार्ट है, इसी प्रकार तेज में, वन बाई टू तेज का पार्ट है, अब इसका आधा भाग तो तेज का हो गया, और आधे भाग को फिर चार भागों में वाजित कर रखा है, प्रत्वी जल वायू और आकास में, एक बटे एक बटे आठ एक बटे आठ एक बटे आठ एक बटे आठ तो यह जो अन्य भाग है वो भी इसमें मिश्रितों करके तेज महाबूत बनता है इसी प्रकार वायू महाबूत को दो बागों में वाजित कर लो जिसका आधा बाग 50% वायू है और 50% जो बच गया अर्थात एक आठ एक बटे दो जो अकाश का है और वन अड़ा प्रतवी का वन अड़ाऑ एट जल का वन जो चार वागों में वाजित करके शको वाजित कर के इसको हम कहते है पंचि करना अर्थात पंच महाबूतों के निश्चित अनुपात में मिलने की प्रक्रिया जिसके माद्यम से शुक्षम भूत जो हैं वो पंच महाबूत बनते हैं सुक्षम भूतों में क्योल अपना यह अंश विद्यमान होता है जैसे आकाश में क्योल शब्द कांस विद्यमान है और अन्य महाभूत कांस विद्यमान नहीं है इसलिए वो शुक्ष्णबूत है पर वही पंच महाभूत कब कहलाता है जग उसमें परत्वी जल्द, तेज, वायू, इत्याधी, अन्य महाभूत कांस भी एक निशित अनुप और बाकी वन बाई एट जो है वो उसमें तेज कांस विद्यमान है वन बाई एट उसमें प्रत्वी कांस विद्यमान है वन बाई एट उसमें वायू कांस विद्यमान है और वन बाई एट उसमें अन्य महबूत कांस विद्यमान है तो फिर उसको आकाश क्यों कहा जाता है उस क्योंकि उसमें तो सभी अंसों का विद्यमान हो उसको और कोई नाम से पुगरा जा सकता था तो ब्रह्म सुत्र कहता है वेशिष्यात्तु तद्वादस तद्वाद है अर्थात पंच महाबूतों के समान रूप से पंचात्मक होने पर भी अर्थात प्रतेक महाबूत में प्रतेक महाबूत का अंश विद्यमान होने पर भी उसमें अपने अपने भाग के विशेष भाव आदिक्यों होने के कारण वेशिष्यात विशेष भाव के कारण उसका नाम उस वेवार से होता है इस न्याय से आकासादी नाम संबह होते हैं कहने का मतलब है कि आकास जो है उसमें एक बटेवे दो भाग आकास का है 1 by 2 파 आकास का है 6 1 by 8 파 अन्य महभुतों का है इसलिए चूंकि जादा पार्ट आकास का है इसलिए उसको हम कहते हैं आकास अपने अपना भाग उसमें विशेस रूप से वेशिश चात विशेस रूप से उसका भाग उसमें विद्य माने इसलिए उसको हम आकाश कहते हैं उसी प्रकार जल में 1 by 2 पार्ट जो है वो जल का है 1 by 8 पार्ट आकास प्रत्वी जल वायू इत्याधी का है परन्तु वन बाई टू पार्ट उसका खुद का इसलिए उस जो महाबूत है उसको उस नाम से पुकारा जाता है अब पंची करण इम तीवरत करण पर हम चर्चा करते हैं एक यहां परशंका होती है कि पंची करण का उल्लेक अद्वित वेदान्त में जो आया है क्या कहीं वेदों में अत्वा उपनिशदों में इसकी चर्चा आई है पंची करण का सुरुतियों में कहीं भी उल्लेक नहीं मिलने से इसकी प्रामानिक्ता पर संदे होता है तो इसका उत्तर वेदान्त सार में का गया है कि न अश्या प्रामान्यम ना शंकरी है त्रीवरत करण सुरूते हैं पंची करण अभ्युपलक्षन अत्वात अर्था त्रीवरत करण का उलेक जो है वो छांदोगी उपनिशद में प्राप्त होता है और पंची करण उसका उपलक्षन है त्री व्रत करण क्या है त्री व्रत करण में जैसे पंची करण में पंच महाबूतों की जो उत्पत्ति है उसमें प्रत्यक महाबूत में पांच महाबूत जो है वो समाहित है आकास में आकास तो समाहित है ही अन्य चार महाबूत भी समाहित है इसको हम कहते पंची करण त्रिवरत करण में अगनी, जल और प्रत्वी इन तीनों तत्तों में से सेज दोनों तत्तों का समाविश करके प्रत्ते की अलग-अलग तीन भागों में वक्त करने की क्रिया है यानि त्रीवरत करण में जैसे अगनी का जो निर्मान है वो अगनी जल और प्रत्वी तीनों महाबूतों से हुआ है जल का निर्मान जल अगनी और प्रत्वी तीनों महाबूतों के निश्चित अनुपात में मिलने से हुआ है प्रत्वी का निर्मान जो है वो प्रत्वी, जल और तेज तीनों के निश्ची तनुपात में मिलने का परणाम है इसको हम कहते हैं त्री व्रतकर्ण इस विचार पद्दती के नुसार प्रत्यक तत्व में सेज तत्वों का भी समावेश माना जाता है उधारन के लिए अगनी को लीजिए तो अगनी में अगनी जल और प्रत्वी का समावेश हो जाता है इसका उल्लेक जो है वो छांदोग्य उपनिशद में किया गया है तो पंची करण का उलेक तो नहीं किया गया तब फिर क्या पंची करण को अप्रामाणिक माना जाए क्यों नहीं माना जाए क्योंकि सुरूती को वस्तुत पंची करण ही अभिष्ट है त्रीवरत करण का वर्णन तो सुरूती ने प्रयोग सोकरी के लिए क्या है पंची करण की प्रक्रिया कुछ जटिल है त्रीवरत करण उसकी अप्यक्षा आसान है सरल है इसलिए सुरूती न कर्थन का अभिप्राय क्या है? कर्थन का अभिप्राय यह है कि त्रीवरत करण का उप्योग जो छांदो गयो प्रिशद में किया गया है उसमें उसी को पंची करण का उपलक्षन मानना चाहिए अर्था पंची करण का उल्लेग भी त्रीवरत करण के कारण मान लेना चाहिए फिर त्रीवरत करण का उल्लेक क्यों किया गया है इसलिए किया गया है कि पंची करण की प्रक्रिया जटिल है त्रीवरत करण की प्रक्रिया आसान है इसलिए प्रयोग सोकरी के लिए प्रयोग की सुविदा के लिए आसान बताने के लिए त्रीवरत करण का उल्लेक और स्रश्टी के इस क्रम की प्रक्रिया के लिए पंची करण प्रक्रिया को समझा। अब हम देखते हैं कि प्रलय किस तरह से होता है। क्योंकि स्रश्टी के पश्चात क्या होता है प्रलय होता है। अद्वित विदान्त में प्रलय जो है वह भी एक महत्पूर्ण सिद्धान्त है प्रलय का मतलब होता है त्री लोग का नाश प्रलय कहलाता है कहने का मतलब है कि कारण जब कार्य को उत्पन करता है तो उसको हम कहते हैं स्रश्टी और जब कार्य कारण में विलिन हो जाता है त जाते हैं या इन सबका लए जब उस ब्रह्म में हो जाता है तो उसको कहते हैं प्रले अब यह प्रले चार प्रकार का होता है नित्य प्रले प्राक्रत प्रले नेमित्तिक प्रले और आत्यनितिक प्रले नित्य प्रले वह प्रले है जो प्रतिदिन होता है जैसे मनुष्यों की जो मृत्यू है वो नित्य प्रलाई के अंतर गताती है मनुष्य अपनी अवस्था में चला जाता है या मनुष्य जागरत अवस्था में भी जब अपनी निद्रावस्था में चला जाता है जब सो जाता है सपन अवस्था नहीं निद्रावस्था जहाँ पर उसको कोई ग्यान नहीं होता तो उसको हम कहते है नित्यप्रलाई वहाँ पर ने सपन होता है ने किसी की कामना होती है ने यत्रसुप्तो ने कंचन कामम कामयते ने कंचन सपनम पश्यती अर्थात मनुष्य प्रति दिन एक ऐसी अवस्ता में जाता है जिसको हम कहते है सोना सुशुप्ति के अवस्ता निद्रा के अवस्ता उस अवस्ता में मनुष्य को कुछ भी ग्यान नहीं होता उस अवस्ता में मनुष्य को कोई द्वेत नहीं होता उस सवस्ता में ना तो मनुश्य किसी की काम ना करता है, ना स्वप्न देखता है, तो उसको हम कहते हैं नित्यप प्रले एक होता है प्राक्रत प्रले ब्रह्मांड के सभी भुकंड अत्वा ब्रह्मांड का मिठ जाना नश्ट हो जाना बस्म रूप हो जाना यह है प्राक्रत प्रले कहलाता है वेदान्ति के अनुसार प्राकरत प्रलय अत्वा प्रलय का वह उग्र रूप है जिसमें तीनों लोकों सहित प्रकरती पहले और मूल विकार तक का नास हो जाता है प्रकरती भी ब्रह्म में लिन हो जाती है संपूर्ण ब्रह्मान सुन्य अवस्ता में हो जाता है न जल होता है न वायू न अग्नी होती है न आकास ना ही कुछ अन्य यह प्राक्रत प्रले कहलाता है तीसरा होता है नेमित्तिक प्रले नेमित्तिक प्रले वेदान्त के अनुसार प्रतेक कल्प के अन्तमे होने वाला तीनों लोकों का ख्षय अत्वा पूर्ण विनास हो जाना नेमित्तिक प्रलय कहलाता है प्रत्य कल्प के अंत में अर्थात ब्रह्मा का जो ही एक दिन होता है कल्प का अंत होता है तो फिर ये समस्त जो तीनों लोक है प्रत्वी लोक, भू लोक, आकास लोक ये तीनों लोग जो है वो पूर्ण रूप से अपने ब्रम में लीन हो जाते हैं इशाय नेमित्तिक प्रोक्टे प्रलयो यत्र विस्वसरक शेशे अनन्ता सनो विस्वं आत्मसाथ करत्य चात्मभू अर्थात यह समस्ट जो तीनों लोग हैं, यह तीनों लोग अपने कारण में जाकर लीन हो जाते हैं, उसको हम कहते हैं नएमित्तिक परले एक होता आत्यनितिक परले, यह बहुत महत्तो परले है, इसको समधने अत्यावशक हैं कि अभी हमने बताया था जो इश्वर है उससे पहले आकाश उत्पन्वा आकाश से जो है वो आकाशाद वाई हुई वाई उत्पन्वी वाई और अगणी ही वाई उसे अग्णी उत्पन्वा अग्णे राप है अगनी से जल उत्पन हुआ अद्वे है प्रत्वी और जल से प्रत्वी उत्पन हुई और प्रत्वी से अन और अन से प्रजा उत्पन हुई तो ये जो क्रम है इसका उल्टा क्रम जो है वो वापस लीन होता है यानि सबसे लाश्ट वाला उसके पहले वाले में उसके पहले वाले में लीन होता जाता है इसको कहते हैं प्रलाई इसको कहते हैं आत्यंतिक प्रलाई आकाशा दिबूतों की उत्पत्ति का जो क्रम है उसके उल्टे क्रम से जो प्रलाई होता है उसको हम कहते हैं आत्यंतिक प वायू जो है वो आकास में लीन हो जाता है और आकास जो है वो माया में लीन हो जाता है और माया जो है वो ब्रह्म में लीन हो जाती है महाभारत में भी आत्यंतिक प्रले को बताया गया है अर्थात कि हे देवर्शी नारद यह जो प्रत्वी है यह पहले जल में विलीन होती है जिसको जल प्रले कहते हैं फिर यह जल जो है वो अगनी में विलीन होता है अगनी जो है वो वायू में विलीन होती है और वायू जो है वो आकाश में विलीन होता है आकाश जो है वो अग्यान में विलीन होता है अर्थात माया में विलीन होता है और जो माया है वो परमपुरुस ब्रह्म में विलीन हो जाती है हमने बताया कि जो प्रले होता है वो उसके विपरी तक क्रम में होता है क्यों क्योंकि जो बताया था कि जो मायायोक्त जो ब्रम होता है इश्वर होता है उससे क्या होता है कि पहले आकाश उत्पन होता है आकाश से वायू उत्पन होती है वायू से अगनी उत्पन होती है अगनी से जल उत्पन होता है जल से प्रत्वी उत्पन होती है तो जो प्रलह का जो करम होता है वो जस्ट इसके विप्रित होता है यानि जो जिससे उत्पन होता है वो उसी में विलीन हो जाता है कि प्रत्वी जल में विलीन हो जाती है जल जो है वो अगनी में विलीन हो जाता है अगनी वायू में विलीन हो जाती है वायू आकाश माया में विलीन हो जाती है और माया स्वयम ब्रह्म में यहीं विलीन हो जाती है इस प्रकार यह आत्यनतिक प्रलय होता है इस प्रकारम ने स्रष्टी का करम देखा और उसका प्रलाय देखा पंची करन प्रक्रिया देखी आशा करता हूँ कि सभी सिक्षार्थी इन तथ्यों का अवबोध सम्यक्तया कर लिया होगा सादर नमस्कार